तो आज बनाएँगे chole. Chole बनाने के लिए मैंने यहाँ काबुली चना का यूज़ किया है। इसे मैंने रात भर भिगो के रखा था। अभी इसे साफ़ पानी से धो के तैयार कर लिया है। तो ये वाले कटोरी से मैंने डेढ़ कटोरी चना भिगोया था। सबसे पहले चना उबालेंगे। चना उबालने के लिए मैंने एक कुकर ले लिया है, उसमें चना को ऐड कर दिया है। अब इसमें पानी ऐड कर लेंगे। पानी आप इतना ऐड करें जैसे कि चना अच्छे से भीग जाना चाहिए। अब इसमें ऐड करेंगे दो लौंग, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और एक हरी इलायची। अब थोड़ा सा नमक ऐड करके इसे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मिक्स कर लिया हमने। अब कुकर का ढक्कन लगा देती हूँ मैं यहाँ। तो गैस ऑन करके मैंने कुकर को गैस पर रख दिया है और हाई फ्लेम पर पहली सीटी आने देंगे। जैसी पहली सीटी आ जाएगी, फ्लेम को मीडियम कर देंगे और पाँच सीटी और लगा देंगे। जब तक चना उबल रहा है तब तक यहाँ मैं टमाटर और प्याज का पेस्ट बना लेती हूँ। तो दो मीडियम साइज़ का टमाटर है और दो मीडियम साइज़ का प्याज है। तो इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए छठी सीटी लग गई चना में। चलिए अब गैस को ऑफ़ कर देते हैं और कुकर को अपने आप ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। कुकर ठंडा हो चुका है। चलिए चना को चेक कर लेते हैं। अगर आपका चना नहीं उबला हो तो आप क्या करेंगे, एक से दो सीटी और लगा सकते हैं। यहाँ चना अच्छे से उबल के तैयार हो गया है। तो ये डेढ़ चम्मच क्या करेंगे, बड़ा चम्मच से मैं एक मिक्सर जार में चना ले रही हूँ। इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे और पीस लेंगे। तो हमेशा ये टेक्निक मैंने मम्मी को देखा है, जब भी वो चना chole वगैरह बनाया करती थी तो थोड़ा सा उबले हुए चना को पीस के यूज़ करती है ग्रेवी में, ताकि ग्रेवी जो है वो थिक बने। चलिए chole बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कुकर गरम कर लिया है, इसमें आठ से दस चम्मच तेल ऐड कर दिया है। तो मैंने यह रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है, आप इसे मस्टर्ड ऑयल में भी बना सकते हैं। सबसे पहले तेल को थोड़ा गर्म होने दें। अब इसमें ऐड कर लेंगे एक चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे इस तरह से तोड़ के, दो छोटा टुकड़ा दालचीनी का ऐड कर रही हूँ मैं, एक बड़ी इलायची ऐड करेंगे इस तरह से खोल के, और दो लौंग ऐड कर लेंगे। अब खड़ा मसाला को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। मसाला भून चुका है, अब इसमें ऐड कर लेंगे प्याज का पेस्ट। प्याज का पेस्ट ऐड करके इसे एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे।
अब यहाँ मैं फ्लेम को कम कर देती हूँ और इसमें ऐड कर देती हूँ दो चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच अदरक का पेस्ट। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। जब तक प्याज फ्राई हो रहे हैं, मसाला देख लेते हैं। तो एक कटोरी में मैंने दो चम्मच ऐड किया है धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और दो चम्मच chole masala ऐड करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे मिक्स करके इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनके तैयार है। चलिए प्याज को देख लेते हैं। प्याज भी भुन के अच्छे से तैयार हो गए हैं। अब इसमें ऐड कर लेंगे जो पेस्ट मसाला का हमने तैयार किया है, उसे ऐड कर लेते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्याज के साथ। तो दो से तीन मिनट के लिए इसे मीडियम टू हाई फ्लेम रखते हुए आप फ्राई कर लें। ये फ्राई हो गए हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे टमाटर का जो पेस्ट तैयार किया था हमने, उसे ऐड कर लेंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे चना का जो पेस्ट हमने तैयार किया, उसे ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इन्हें हम अच्छे से फ्राई करेंगे तीन से चार मिनट के लिए। ये देखिए मसाला जो है तेल छोड़ने लगा है, मतलब कि ये फ्राई हो गए हैं अच्छे से। अब इसमें हम उबले हुए चना ऐड करेंगे। पानी को हम बाद में ऐड करेंगे, पहले चना ऐड कर लेते हैं। अब चना को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी लिया है मैंने, इसे ऐड कर लेंगे। कसूरी मेथी को मैंने पहले से तवा पे रोस्ट कर लिया था और उसे इस तरह से क्रश करके ऐड किया है हाथों से। कसूरी मेथी को अच्छे से मिक्स कर ले। अब ये जो चना हमने उबाला था ना, उसका पानी इसमें ऐड कर लेंगे। अब पानी को अच्छे से मिक्स कर लें। ग्रेवी आप अपने हिसाब से गाढ़ा या पतला रख सकते हैं। तो दो कप पानी और ऐड कर रही हूँ मैं इसमें।
अब पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला और चना जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप ध्यान से ऐड करें, चना उबालने समय में भी हमने ऐड किया था नमक, तो आप उसी हिसाब से नमक ऐड करें। नमक को मिक्स कर लिया। तो अब यहाँ कुकर का ढक्कन लगा देती हूँ। ये सीटी भी लगा दिया मैंने। अब इसमें मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आने देंगे। एक सीटी लग गया है, अब गैस को ऑफ़ कर देंगे और कुकर को अपने आप ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए यहाँ कुकर ठंडा हो चुका है। चलिए चना को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना मतलब यम्मी एकदम बना है chole हमारा। चलिए अब इसे गार्निश करेंगे हरी मिर्च और धनिया से। तो ये गया धनिया का पत्ता। हरी मिर्च ऐड करना इसमें पूरी तरह ऑप्शनल है, आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो धनिया पत्ता मैंने ऐड कर दिया इस तरह से काट के। अब इसे मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मैं आपको चना दिखाती हूँ कितने अच्छे से पके हैं। देखिए एकदम अच्छे से पक गए हैं। चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल मसालेदार और Spicy chole बनके तैयार हैं। आप इसे भटूरे के साथ तो खा ही सकते हैं, प्लेन चावल, रोटी, पराठे के साथ भी खा सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए।